नमस्कार साथियों, एक टॉपिक पे पहले वीडियो बनाया था लेकिन उस पर टॉपिक थोड़ा चेंज हो गया था। इस टॉपिक में हम बात करेंगे कि यूएई सरकार ने, आपको पता है भाई, हाँ, यूएई सरकार ये चाहती है कि हर आदमी कोरोना टेस्ट करवा सके, क्योंकि बहुत सारे लोगों को पेड करवाना होता है। ख़ास तौर से जो लोग यूएई से दूसरी कंट्रीज़ में जाते हैं तो ये सोचते हैं कि यार सात, वहाँ पे सात दिन दस दिन कितने दिन क्वारंटाइन रहना पड़ेगा, इससे बढ़िया है कि हम कोरोना टेस्ट करवा लें। तो बहुत सारे लोग, तो थोड़ा सा एक्सपेंसिव पड़ जाता है यूएई में, पैसा ज़्यादा लगता है, आपको पता है। तो सरकार ने अपनी तरफ से कोशिश करके थोड़ा सा इसको माइनस किया है, तो अच्छी न्यूज़ ये है। दो टॉपिक पे बात करेंगे हम। ये दूसरी टॉपिक ये भी भाई कि अच्छी बात है कि ये यूएई सरकार कुछ गरीब लोग हॉस्पिटल में एडमिट हो जाते हैं मजबूरी बस, उनका बिल चला, चला जाता है मिलियंस में और वो आदमी ज़िंदगी भर पैसा नहीं चुका सकता, लेकिन यूएई सरकार उनको दरिया दिली दिखाते हुए मेरी नज़र में उनको बिल माफ़ कर देती है और उनका टिकट की भी व्यवस्था करके घर तक पहुंचाने का काम करती है। ये इंडिया के मैंने तीन से चार एग्जाम्पल तो पिछले कोविड नाइन्टीन में देखे हैं, पहले भी ये इतिहास रहा है सरकार का, तो ये अच्छी न्यूज़ मैं मान सकता हूँ हमारे लोगों के लिए, अदर कंट्री के लोगों के लिए बेस्ट न्यूज़ है। तो बता दूं, सरकार ने जो कोविड नाइन्टीन का टेस्ट इजीली करने के लिए कि भाई आम आदमी करवा सके, उसका जो पैसा पहले ज़्यादा था उसको कम कर दिया है। मैं बात करूं अक्टूबर से दुबई हेल्थ अथॉरिटी डीएचए ने, जी हाँ साथियों, डीएचए ने आपको पता है रेट घटा के, हालांकि ये जो कम रेट की है ये सिर्फ गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में की है। अगर आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में कोरोना टेस्ट करवाते हैं तो आपका 250 दुबई दराम लगेगा। इंडियन रुपीज़ में अगर बात करें तो 5000 या इक्यावन सौ बावन सौ रुपये बन जाता है, क्योंकि थोड़ा करेंसी मान सकते हैं अपन, थोड़ा सा अप डाउन होता रहता है, तो 5000 समथिंग प्लस सौ दो सौ रुपये लग जाता है। लेकिन इसमें बेनिफिट ये हो जाता है, आपके पास रिपोर्ट आ जाती है न, और आप इंडिया जाके आराम से क्वारंटाइन होने की ज़रूरत नहीं, आप घर जा सकते हो और आपको भी कॉन्फिडेंस होता है कि भाई हम कोरोना पॉजिटिव नहीं है। तो सरकार ने अच्छी पहल की। हालांकि इंडिया में कोरोना की रिपोर्ट बहुत सस्ती मिल जाती है, अगर आप करवाते हो तो 1500 से 2000 के बीच में आपको रिपोर्ट इंडिया में मिल जाती है। लेकिन दुबई का आपको पता है थोड़ा करेंसी हाई है, तो भाई यहाँ पे 250 दराम का मतलब 5000 आपकी रिपोर्ट का लगेगा अगर आप कोई टेस्ट करवाते हो तो। इसको भी कम कर दिया गया, पहले ज़्यादा थी, तो एक अच्छी न्यूज़ हम मान सकते हैं। दूसरी न्यूज़ आपको पता है भाई, ये अच्छी न्यूज़ है कि ये रामचरण केरल के थे, काफ़ी टाइम से यूएई में रह रहे थे, बिजनेस में लॉस हो गया, बर्बाद हो गया, छोटी सी नौकरी कर रहे थे, उसमें उनको अचानक से प्रॉब्लम हो गई बॉडी में, पाँच छः महीने से हॉस्पिटल में थे, बोलने की स्थिति में नहीं थे। उनका बिल आ गया 1.6 मिलियन, जी हाँ साथियों, लगभग 16 लाख दुबई दराम। अब भाई कौन चुकाएगा? अब आपको सोचने की बात है भाई, मुझे नहीं लगता इंडिया में कोई हॉस्पिटल ने बिल माफ़ किया हो, उसका पेपर में, टीवी में, अखबार में आया, ऐसा मैंने नहीं देखा। अगर आपने देखा हो तो ज़रूर बताना। हालांकि अपवाद हो सकता है, हम ये नहीं कहते इंडिया में ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि इंडिया में सरकारी सुविधा मिल जाती है तो इतनी नौबत नहीं आती। लेकिन एक इंडियन वर्कर दुबई में इस हालात में पहुँच जाता है खुद बीमार, उसकी वाइफ को कैंसर, बच्ची को दिल की बीमारी, घर में तीन मेंबर, तीनों के तीनों मतलब एक डेड कंडीशन में पहुंच गए। और बिल अगर भर्ती उसको करवाया गया सहयोग, सामाजिक सहयोग से या यूएई में जो रह रहे हैं उनकी वजह से, पाँच छः महीने का बिल आ गया सोलह लाख दुबई दिरहम, कौन चुकाएगा? लेकिन हॉस्पिटल ने ये उनकी दरियादिली देखते हुए उनका बिल माफ़ कर दिया और इंडियन एम्बेसी का भी पूरा सपोर्ट रहा उनके बीच में तालमेल सामंजस्य बैठाने में। उसकी ऐसे तो बिल कोई माफ़ नहीं करता भाई, एविडेंस देने पड़ते हैं कि ये रीज़न है, देखो ये कहाँ से पैसा चुकाएगा, तब हर आदमी सोचने पे मजबूर होता है। इंडियन एम्बेसी ने फिर उनकी टिकट की व्यवस्था की, व्हील चेयर की व्यवस्था की और उनको इंडिया पहुंचाया गया, जो अभी सरकारी हॉस्पिटल में एडमिट है, ऐसा इंडियन एम्बेसी की तरफ से बताया गया। तो भाई आप कहने का मतलब ये है कि सरकार का धन्यवाद दें, एम्बेसी दुबई हॉस्पिटल का धन्यवाद दें कि इतना बिल माफ़ करना कोई छोटी बात नहीं होती है। कितना बिल बनता है? सोलह लाख दुबई दिरहम, इंडियन रुपीज़ नहीं, दुबई दिरहम। अच्छी बात है ये। वे सरकार ने सोचा, गरीब लोगों के बारे में सोचा, वरना उनको तो ये मरना पड़ता। इंडिया में तो देखा होगा रे भाई, क्या बताएं, डेड बॉडी के पैसे जब तक नहीं दोगे डेड बॉडी नहीं मिलेगी। इंडिया में देखा होगा, टीवी में आता है, अखबार में आता है, लोग इतने हरामी हो चुके हैं इंडिया में, सोच नहीं सकते। आए दिन अस्पताल, मतलब अस्पताल इंडिया में ये स्थिति है कि सरकार से भी बड़े घोटाले अस्पतालों में होते हैं इंडिया में। कितने वीडियो बनते हैं आए, आजकल सोशल मीडिया आपको पता है, कोरोना काल में कितना लोगों ने घोटाला किया, लेकिन यूएई में ऐसा नहीं सुनने को मिला। तो दिल को सुकून मिलता है यार, कोई अच्छी बात है, कोई तो यहाँ से सीख ले। बस ये जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करनी थी साथियों। वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर करें। मिलते हैं अच्छे वीडियो में नेक्स्ट जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।